मैं डॉक्टर वायरा की आज बच्चों को ऐसी ऐसी बातें बताने वाली हूँ जो बच्चों की मम्मियों के बहुत काम आएंगी। सबसे पहले बच्चे मन के सच्चे, बच्चे मन के सच्चे हैं, लेकिन ये वाले बच्चे बहुत स्मार्ट भी हैं, उतने स्मार्ट हैं जितने स्मार्ट आप और मैं नहीं हैं। सबसे पहली बात, बच्चों को सुबह उठकर चार बजे पढ़ने की आदत डालिए रात की जगह पर। बच्चे लैपटॉप पर या कंप्यूटर पर या फ़ोन पर पढ़ना चाहें तो उनसे कहो इस सब का प्रिंट आउट निकाल ले, और प्रिंट आउट निकाल कर अगर पढ़ें तो अच्छा होगा। बच्चों को रेगुलर उनके सर पर तेल लगाएं और तेल में भी बादाम रोगन गर्म कर कर लगाएं। बच्चों को थोड़ी देर बालों में स्टीम ज़रूर दें, स्टीम टॉवल दे दीजिए या स्टीमर अगर आपके घर में है तो दे दीजिए। और बच्चों को रेगुलर नहाने के लिए बोलिए, क्योंकि सारे तत्व हमारे शरीर के अंदर होते हैं। अगर हम नींद पूरी नहीं कर रहे, अगर हम सही से नहा नहीं रहे और हम बासी मुंह पड़े जा रहे, हम ब्रश नहीं कर रहे, हम नेस्ती फैलाकर पढ़ रहे हैं, तो ऐसी पढ़ाई ना तो बच्चों को याद होगी ना बच्चों का पढ़ाई में मन लगेगा। समझे आप मेरी बात? नेक्स्ट और महत्वपूर्ण बात यह है कि बच्चों को केसर का दूध दे, केसर का तिलक लगाएं। बच्चों के कमरे में बहुत सारे मोर पंख रखें। बच्चों के कमरे में तोते का जो जोड़ा होता है, मैं असली तोते नहीं कह रही हूँ, उनकी तस्वीर हो या मिट्टी के तोते हो, कहते हैं ना तोते की तरह रटता है ये तो, तो बस वो तोते की दो तस्वीर या तोते की दो मूर्ति मिट्टी की या प्लास्टिक की आप लाके उनके कमरे की नॉर्थ की दीवार पर रख दें। नॉर्थ अगर आप रखते हैं तो that will be very good. English में भी कॉल नॉर्थ और हिंदी में उत्तर दिशा, तो बच्चों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। बच्चों के कमरे में भरपूर लाइट हो, कोशिश करें बच्चे लेट लेट के ना पढ़ें, या तो छत पर या बालकनी में या हॉल में बैठकर पढ़ें। घर का माहौल भी पढ़ाई जैसा हो। बच्चे जब पढ़ रहे हैं तो टीवी के कनेक्शंस उनको रिचार्ज मत करवाइए, केबल वाले को मना कर दीजिए, थोड़ा सा पढ़ने का माहौल बनाइए। बच्चे को हेल्दी फूड खिलाइए, बच्चे को खूब सारी वेजिटेबल्स खिलाइए, ड्राई फ्रूट्स खिलाइए, बादाम काजू किशमिश खिलाइए। बच्चे को सही बैठकर और हमेशा उसका हाथ हाथ में पकड़कर ये बोलना चाहिए, I am with you, result कैसा भी हो मुझे तुझ पे विश्वास है, तू बहुत अच्छा करेगा। और इसके बशर्ते मैम उल्टा क्या कहती हैं, पढ़ ले फेल हो जाएगा, मुझे तो यकीन नहीं तू इस साल पास हो जाए, मेरा तो नाम डुबा देगा, तेरे घर वाले क्या कहेंगे, सब मुझसे लड़ेंगे। हम उल्टी वाइब्रेशंस और उल्टी बातें क्यों करते हैं? चलिए बच्चा पढ़ भी नहीं रहा और आपको पता भी है तो भी अच्छी बात है, और अच्छी वाइब्रेशंस बच्चों को क्यों ना दी जाए। बच्चों के एजुकेशन टावर्स को धोकर जिन माओ ने मंगा रखे हैं उन्हें थोड़ी देर धूप में रखकर चार्ज करके उनके कमरे में वापस रखें। बच्चों के साथ बैठकर ज़्यादा से ज़्यादा टाइम बिताएं, बच्चों के ऊपर पूरी नज़र रखें। देखिए बच्चे फ़ोन लैपटॉप इन चीज़ों पर ना हो। आप अपने घूमने, अपनी शादी, अपनी एनिवर्सरी, इन सब के प्रोग्राम्स को फिलहाल कुछ टाइम के लिए डिले कर दीजिए। बच्चों के घर के अंदर पढ़ाई जैसा माहौल हो, घर के अंदर म्यूजिक सिस्टम में या फ़ोन पर गायत्री मंत्र ज़रूर चलाया जाए तो अच्छा होगा। बच्चों किसी सब्जेक्ट में आपको डर लगता है, जैसे देव को मैथ्स में बहुत डर लगता है और उसको क्या लगता है, अब तो मुझे ही डर लगने लगा है कि हे भगवान इसका मैथ्स का एग्जाम बस अच्छा सा हो जाए। तो आप क्या करें, अपनी जो टंग है, ये जो जीभ है, इस जीभ को ऊपर तालू पर लगाकर उस सब्जेक्ट की पढ़ाई करें। जैसे मान लीजिए हम इस वक्त एक कॉपी लेकर बैठे हैं और मुझे ये पेज पूरा याद करके आधे घंटे बाद मैम को सुनाना है और ये मुझे नहीं समझ में आ रहा, तो मुझे कैसे पढ़ना चाहिए, देखिए।
थोड़ा सा टफ है, लेकिन फिर जो पढ़ रहे हैं वो भी टफ है। अगर अपनी जीवा को तालू पर लगाकर आप पढ़ाई करेंगे तो आपको वो सब्जेक्ट जो टफ है वो ना केवल याद हो जाएगा, जैसे ऊपर की दो लाइनें रट गई मुझे अभी, ठीक है। ये एक टॉपिक है, स्वभाव ही बनाता है इंसान को अमीर और गरीब। ये मैं आपके लिए वीडियो बनाने वाली हूँ। मुझे ऊपर के दो टॉपिक जो है वो लाइंस रट गई सिर्फ एक सेकंड में। आप यकीनन इसे कर कर देखिए, आपको बहुत फायदा होगा। सरस्वती पत्ता आपको किसी भी जो वैद्य की दुकान होती है, आयुर्वेदिक दुकानें होती हैं, वहाँ मिलेगा। सरस्वती पत्ता देखने में च्यवनप्राश जैसा होता है, तो वो बच्चे को खिलाना शुरू कीजिए, इस ये अच्छा रहेगा। बच्चे सरस्वती चालीसा या तो सुने या उनकी माएँ उनके लिए सरस्वती चालीसा रोज ज़रूर पढ़ें। सरस्वती जी की एक तस्वीर, मूर्ति खूबसूरत सी, जैसे ये सरस्वती ज्ञान की देवी इस वक्त हमारे पास भी बैठी हैं, ऐसी सरस्वती बच्चों के कमरे में या उनके आसपास ज़रूर रख दीजिए। हालांकि ये जनरेशन इन चीज़ों में बिलीव नहीं करती है, लेकिन इस मूर्ति से वाइब्रेशंस आती हैं, समझ रहे हैं आप। अगर मैंने डर कर भी इस टाइम प्रणाम कर दिया एग्जाम से पहले भगवान को, तो it is more than enough. Exam hall में जाने से पहले नहाए ज़रूर। मम्मी मेरे पास बहुत प्रेशर है, मैं आकर नहाऊंगा, ऐसी बातें ना करें। एग्जाम में जाने से पहले नहाकर और दही और गुड़ खाकर एग्जाम में निकले। हर रोज जब एग्जाम देने जाएं तो दही और गुड़ खाकर जाएं। माँ पर शाउटिंग कर कर, पिता से लड़ाई कर कर, भाइयों की इंसल्ट कर कर, चिल्ला कर ना जाएं। घर से एकदम लाइट माहौल के अंदर जाएं और जूते वूते सब आपके एकदम साफ सुथरे हों, ताकि अच्छे से परफ्यूम डियो लगा कर जाएं। आपके अंदर से, आपके शरीर के अंदर से पॉजिटिव वाइब्रेशंस हो, आपका ऑरा एकदम क्लियर हो। जिस कमरे में आप बैठे हैं आपका ऑरा चमक रहा हो। सूर्य देवता को बाहर की तरफ प्रणाम कर कर जाएं। रास्ते में आंटी या टीचर, दीदी, माँ, जो भी लोग मिले उनके पैर छू के उनका आशीर्वाद जरूर लें। और एग्जाम शुरू होने से पहले केवल दो बार बोल दें, राम राम श्री राम राम, राम से बड़ा राम का नाम। आपकी परीक्षा बहुत अच्छी होगी। भगवान पर, खुद पर विश्वास रखें। और सिर्फ परीक्षा इसलिए देने नहीं जाए कि मुझे बहुत सारे नंबर चाहिए और मुझे क्लास में फर्स्ट आना है, और परीक्षा देने इसलिए भी नहीं जाए कि मुझे तो सिर्फ पास होना है, ठीक है। ये बोथ चीज़ें जो है ना वो इनबैलेंस्ड है, ठीक है। क्लास के अंदर टॉप करने वाले बच्चे अक्सर जिंदगी में फेल हो जाते हैं। क्लास में पीछे की बेंच पर बैठने वाले बच्चे अक्सर जिंदगी में सक्सेस हो जाते हैं। तो number is just a number. वो जो आपके डायरी में नंबर दिए जा रहे हैं ना, जिस that is only the number कि आपकी कॉपियों में दिए जा रहे हैं। मैं मानती हूँ कि that number will help you for your, uh, college admission और everything, but destiny is already you know decided. और आप अब एक महीने में वो सब नहीं कर सकते जो आपको पूरे साल करना चाहिए। बार बार आपकी मम्मी, मैं भी यूट्यूब के जरिए आपको बोलती हूँ, स्कूल से जो भी होमवर्क मिले उसे करो, रोज के रोज रिवाइज करो, लेकिन आप नहीं समझते। आप टेंथ ट्वेल्थ किसी भी क्लास के बच्चे हैं तो बोर्ड कोई हवा नहीं है।
अगर आपका बच्चा किसी सब्जेक्ट से डर रहा है तो बच्चे को पंचामृत पिलाना शुरू कर दीजिए। बच्चा जब पंचामृत पीकर स्कूल, पंचामृत पीकर जब निकलेगा तो उसको बहुत हेल्प मिलेगी। पंचामृत में दूध, दही, शहद, घी और चीनी ये मिलाकर आप बच्चे को रोज पिलाना शुरू कीजिए। इससे इसका चंद्रमा अच्छा होगा, मानसिक शक्ति अच्छी होगी और बच्चे का मन कमजोर नहीं होगा। क्योंकि कई बच्चों को सब कुछ आता है लेकिन एग्जाम हॉल में पहुंचने के बाद हाथ पैर कांपने लगते हैं, डर के मारे वो सब भूल जाते हैं। तो ऐसे बच्चों को परीक्षा के दौरान अगर माँ हर टाइम सिर्फ और सिर्फ पंचामृत पूरे दिन में एक गिलास पिला दे तो बच्चे का मनोबल बढ़ता है। माँ के साथ परीक्षा के दिनों में सोने से बच्चे की परीक्षा अच्छी जाती है। माँ का आशीर्वाद लेने से, माँ को खुश रखने से, माँ का आ, से उस गले लगकर उसकी वाइब्रेशंस लेने से, और सबसे महत्वपूर्ण बात, पढ़ाई करने से परीक्षा अच्छी जाती है। परीक्षा में जो छुट्टियां मिली हैं वो व्हाट्सअप या टिकटॉक को टिकटॉक को देखने के लिए नहीं मिली हैं, वो छत पर घूमने के लिए नहीं मिली हैं। खूब सारे फल और फाइबर आपकी बॉडी के अंदर जाना चाहिए, अपने दोस्तों से डिस्कशन करना चाहिए और कंबाइंड स्टडी करनी चाहिए। लेकिन कंबाइंड स्टडी के नाम पे कमरा बंद करके, कुंडे बंद करके, आलतू फालतू की बातें ना कर कर अपने दोस्तों को ये समझाना चाहिए कि भाई पूरा साल हमने जो किया सो किया, ये एक महीना मन लगाकर पढ़ लेते हैं, क्योंकि आपके माता-पिता आपकी मनपसंद हर चीज आपको दे रहे हैं और बदले में आपसे सिर्फ एक चीज मांग रहे हैं और उसका नाम है पढ़ाई। आपको पढ़ाई दिल खोल कर करनी चाहिए। इसके साथ एक बात समझ लीजिए, मेडिटेशन करना, प्रभु का नाम सुनना या अपना फेवरेट म्यूजिक सुनना या वॉक करना या साइकिलिंग चलाना, थोड़ा सा खुद को रिलैक्स करना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। परीक्षा आखिरकार परीक्षा है, हमने भी दी है, आपने भी देनी है और आगे आने वाली जनरेशन ने भी देनी है। थम जाओ, रिलैक्स हो जाओ, खुश होकर सूर्य देवता को प्रणाम कर कर, सूर्य को जल देकर, साफ सुथरे कपड़े पहनकर, माँ का दिल बिना दुखाए, खुश होकर प्रॉपर खाना खाकर। मैं एग्जाम में खाली पेट जाने की सलाह कभी नहीं दूंगी। आपको चक्कर आने लगते हैं, आपका, आपकी वाइब्रेशंस, आपका शरीर आपका साथ नहीं देता, तो भरपेट भोजन कर कर जाए ना जाए, क्योंकि उससे भी आलस आता है। लेकिन पेट में कुछ ना कुछ अन्न डालकर जाएं, क्योंकि वो आपको ऊर्जा और शक्ति देता है। सो बच्चों, डॉक्टर वाई राखी की तरफ से, आपकी माँ की तरफ से ऑल द वेरी बेस्ट।